हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल Cook Veg Food में स्वागत है। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए भरवा तरोई की सब्जी। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनकर के ये तैयार होती है और आप इसको पूड़ी पराठा किसी के साथ भी सर्व कीजिए, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। तो चलिए बनाते हैं तरोई। यहाँ पर हमने ले ली है 500 ग्राम तरोई। अब इसके हमें छिलके को इस तरह से पील कर लेना है। इसी तरह से हम सारे तरोई के छिलकों को पील कर लेंगे और एक तरोई के हमें तीन से चार टुकड़े कर लेना है। अगर तरोई छोटे साइज़ की है तो आप दो साइज़ में कट कर लें, या इस तरह से बड़े साइज़ की है तो इसके तीन से चार भाग आप कट कर लें, जिससे कि हमें बनाने में आसानी हो जाएगी। इसी तरह से हमने सारी तरोई को कट कर लिया है। अब इसको हमें बीच से छोटा कट लगा लेना है इस तरह से, जिससे कि हम इसमें मसाला भर सकें। और इसी तरह से हम सारी तरोई में कट लगा लेंगे। और हमने सारी तरोई को कट कर लिया है। अब चलते हैं इसके लिए हम मसाला रेडी करेंगे। यहाँ पर एक पैन में हम डालेंगे दो चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच हम ले लेंगे जीरा और एक चम्मच यहाँ पर हम ले लेंगे सौंफ। यहाँ पर हमने अचार वाली सौंफ ली है। और चौथाई चम्मच हम ले लेंगे मेथी दाना। इसको हमें स्लो फ्लेम पर रोस्ट कर लेना है अच्छे से। इसका कलर चेंज होने तक इसको हमें अच्छे से भून लेना है। ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम मिला देंगे एक छोटा चम्मच सरसों दाना या राई। यहाँ पर हमने काली वाली सरसों ली है। इसको भी हमें चटका लेना है अच्छे से। इसको हम लास्ट में डालेंगे। यहाँ पर हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ करेंगे, क्योंकि जब राई डालेंगे तो आप देख सकते हैं किस तरह से चटक रही है। तो यहाँ पर हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको अभी एक बर्तन में हम निकाल लेंगे, जिससे कि ये ठंडा हो जाए। इस तरह से हम प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे इसको। मसाला अच्छे से ठंडा हो गया है। अब इसको एक मिक्सर जार में डालेंगे और साथ ही डाल देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा और कुछ कलियां डाल देंगे लहसुन की। यदि आप लहसुन अदरक नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अब इसका हमें बारीक पेस्ट बना लेना है। इस तरह से थोड़ा सा पानी डाल करके इसका हम बारीक पेस्ट बना लेंगे। अब इसमें हमें कुछ मसाले मिलाना है, तो यहाँ पर हम मिला लेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और इसको अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे, जिससे कि जो इसमें पानी है वो मसाला अच्छे से सोख ले। और एक चम्मच मिला देंगे इसमें आमचूर पाउडर और साथ ही इसमें हम मिला देंगे एक छोटा चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालें इसमें। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारा मसाला बन करके रेडी है। अब लेंगे तरोई और चौथाई चम्मच के करीब इस तरह से हम इसमें मसाला भर लेंगे। एक्स्ट्रा मसाले को हम हटा लेंगे, जिससे कि ये बाहर ना निकले। और इसी तरह से हम सारी तरोई के पीसेस रेडी कर लेंगे। ये देखिए हमने सारे पीसेस में मसाला भर करके तैयार कर लिया है। एक्स्ट्रा कुछ मसाला बचा हुआ है, इसका हम बाद में यूज़ करेंगे। अब यहाँ पर लेंगे हम पैन और यहाँ पर डालेंगे इसमें सरसों का ऑयल। आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं। ऑयल गर्म हो जाए तब इसमें मिला देंगे आधा चम्मच जीरा और चौथाई चम्मच मिला देंगे हींग। साथ में एक डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। इस तरह से यदि आप प्याज नहीं खाते हैं तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। प्याज को हमें गोल्डन होने तक भून लेना है। अब इसमें मिला देंगे मसाला। जो मसाला बचा हुआ था वही हम यहाँ पर मिला देंगे। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसमें मिला देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और चौथाई चम्मच मिला देंगे हल्दी। इससे कलर बहुत अच्छा आता है तरोई में। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब जो हमारी तरोई थी वो इसमें हम मिला लेंगे। फ्लेम को यहाँ पर हम स्लो रखेंगे, जिससे कि मसाला जले ना और इसको हम अच्छे से मिला लें।
अच्छे से मसाले को हम मिक्स कर लेंगे। इसमें हम बिल्कुल भी पानी नहीं मिलाएंगे क्योंकि तरोई काफ़ी पानी छोड़ती है। इसी तरह से हम कवर करके पाँच मिनट तक अच्छे से पकने देंगे स्लो फ्लेम पर। और ये देखिए पाँच मिनट के बाद अच्छे से ये पक गई है। अब इसमें मिला देंगे हम स्वाद के अनुसार नमक। नमक हमने पहले भी मिलाया था तो उसी के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे इसमें और इसको कवर करके दो से तीन मिनट पकने देंगे। और आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट के बाद कितने अच्छे से तरोई हमारी पक गई है। इसको इस तरह से चला लेंगे। सब्जी को हमें मीडियम टू स्लो फ्लेम पर ही पकाना है। अब इसके ऊपर मिला देंगे हम कटा हुआ हरा धनिया। हमारी सब्जी बन करके तैयार है। चलते हैं सर्व करते हैं। और ये लीजिए हमारी सब्जी बन करके तैयार है भरवा तरोई की। बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनी है ये। एक बार आप भी इस तरह से बना करके ज़रूर ट्राई कीजिएगा। पूड़ी पराठा के साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अपना कीमती समय देने के लिए thank you.